दोस्तों चलिए आप लोग कैसे हैं, उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए अब स्टार्ट होता है मेरा organic reaction trick. हाँ, पढ़ेंगे पार्ट नंबर 53। तो पार्ट नंबर 53 में हम लोग आ चुके हैं बहुत ही अच्छा reaction, जो हम लोग अब reaction कराना है grignardreagent से। grignardreagent से हम लोग reaction कराएंगे किसको, तो वो करेगा reaction कार्बन डाइऑक्साइड। हाँ, कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, CO2 अब reaction करेगा किसके साथ, तो grignardreagent के साथ reaction करेगा। तो यह भी सुनिए, जब reaction करेगा तो कौन सा प्रोडक्ट देगा, हाँ कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा और कुछ नहीं, ठीक, और एक बाई प्रोडक्ट में बनेगा वो आपके सामने आएगा। तो मेन जो मेरा प्रोडक्ट है वो कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। जैसे एग्जाम्पल में मिथेनोइक एसिड, इथेनोइक एसिड, ठीक है ना, प्रोपेनोइक एसिड, इस टाइप का एसिड यानी कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन इसमें होगा, ठीक। यदि आपसे कोई पूछता है कि grignardreagent से हेल्प लेकर यानी grignardreagent को reaction कराकर आपको कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना है, तो आप क्या करिएगा, CO2 को reaction कराइएगा grignardreagent को, बिल्कुल वहाँ पर कार्बन, अ, ये कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बिंदास बनेगा। आपको उम्मीद है कि वीडियो बिल्कुल अच्छा लगेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोग का जो टॉपिक है वो है कि reaction ऑफ grignardreagent. क्या है, reaction of grignard reagent with CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, reaction, reaction of grignardreagent. एक और बात बता दें, ये वैसा ही ठीक reaction है जो हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, कोई डिफरेंस नहीं है, एकदम सिमिलैरिटी है, एकदम वैसा ही बनेगा जैसे कीटोन वगैरह अल्डिहाइड वगैरह बना है, बिल्कुल वैसा ही बनेगा, ठीक। तो reaction of grignard reagent, reaction of grignard reagent, grignard reagent, तो किसके साथ हम इसको reaction करा दें, तो आज हम लोग करेंगे reaction C O T, C O two यानी कार्बन डाइऑक्साइड के साथ हम लोग reaction कराएंगे। तो चलिए देखते हैं, फिर से हम इसमें भी बता दें grignardreagent के बारे में कि इसका जो जनरल फार्मूला होता है, हाँ जी सामान्य सूत्र, वो आर एम जी एक्स होता है, यानी रामजी एक्स ट्रिक है बोलने का। आर से अल्काइल है और एक्स से क्या है, देखिए ये एक्स क्या है, तो एक्स है आपका हेलोजन, क्या है, हेलोजन। अब हेलोजन के जगह पर फ्लोरीन आएगा, क्लोरीन आएगा या ब्रोमीन आएगा या आयोडीन आएगा, और एस्टाटीन आपका रेडियो एक्टिव है तो इसको इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, ठीक। एक्स है मेरा हेलोजन, यानी हेलोजन ग्रुप में कौन कौन आते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन आते हैं। अब चलिए यहाँ पर आर से क्या है इसके बारे में जानेंगे, तो आर से मेरा अल्काइल होता है, क्या होता है, अल्काइल। तो अल्काइल, अल्काइल, अल्काइल का जो पहला मेंबर है हम जानेंगे मिथाइल होता है, क्या होता है, मिथाइल होता है। उसका फॉर्मूला होता है सी एच थ्री, क्या होता है, अल्काइल का पहला मेंबर मिथाइल है जिसको सी एच थ्री बोला जाएगा। दूसरा मेंबर का बात करें तो इथाइल हो जाएगा जिसका जिसको सी टू एच फाइव बोला जाता है। उसके बाद तीसरा मेंबर हम कहें तो प्रोपाइल होगा। कौन होगा? प्रोपाइल होगा जो सी थ्री एच सेवन होता है। तो ठीक यही सब मेरा क्या है, अल्काइल है, तो इसके जगह पर अल्काइल आएगा, मतलब मिथाइल इथाइल प्रोपाइल यहाँ पर ये सब आप लाइएगा। एक्स के जगह पर फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आप लाइएगा। एम जी क्या है तो एम जी जानिए मैग्नीशियम है बाबू, M A G N E S I यह मैग्नीशियम। आप लोग जानते हैं जो एटॉमिक नंबर ट्वेल्व जो एम जी का होता है ना, एम जी ट्वेल्व और यहाँ पर ट्वेंटी फोर, ठीक है वही है। मतलब समझे मैग्नीशियम है जिसका एटॉमिक नंबर बारह मास चौबीस होता है, तो वही है मैग्नीशियम। तो इसका ओवरऑल नाम हम जानेंगे, इसका नेम क्या हुआ, इसको हम कैसे पुकारेंगे। तो ये अल्काइल है तो लिख दीजिए अल्काइल, अल्काइल, और एम जी से मैग्नीशियम है तो लिख देंगे मैग्नीशियम अल्काइल मैग्नीशियम, और एक्स से हैलाइड बोलेंगे हम, H A L I D E halide. Halogen लिखा हुआ है तो हेलोजन जो वर्ड लिखा है पूरा यहाँ पर हेलोजन, इसी हेलोजन से हम इसका नेम कन्वर्ट करके हैलाइड लिख देंगे, क्योंकि ये निगेटिव चार्ज बनाता है इसलिए लास्ट में आइड लग जाएगा, ठीक, हैलाइड हो जाएगा। तो यही रहा। और इसका एक मेंबर के बारे में हम बात करें तो मेंबर आइए बनाते हैं। आर के जगह पर चलिए हम इसको ले लेते हैं, मिथाइल को ले लेते हैं, यानी सी एच थ्री ले लिए, ठीक। और एम जी है तो लिख देंगे एम जी, और ये बॉन्ड है, बंधन है ये वाला, ये बॉन्ड है। चलिए और एक्स के जगह पर हम कौन चीज़, चलिए हम ब्रोमीन ले लेते हैं। मेरा मन किया ब्रोमीन का तो हम ले लिए एक ब्रोमीन। तो मेरा एक grignardreagent का कंपाउंड यहाँ बनकर रेडी है, देख लीजिएगा। C H three M G B R, methyl magnesium bromide इसका नेम है। कौन है? मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड। वही CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड से reaction करेगा और reaction करने के बाद कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन करेगा हंड्रेड परसेंट। तो चलिए इस reaction को स्टार्ट करते हैं। ये सब तो आपको मालूम होगा, पहले हर एक वीडियो में इतना आते रहा है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करेंगे reaction कैसे कराएं। हालांकि reaction ठीक वैसा ही है जैसे कीटोन का था, कोई इसमें डिफरेंट नहीं है, बिल्कुल वही है। ऑक्सीजन का यूज इसमें भी करना है। चलिए CO2 है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, यही है CO2। अब प्लस एक मेंबर हम ले लेते हैं C H three M G B R. क्या है? C H three M G B R है। तो हम जानते हैं कि ये जब भी reaction करेगा तो हमको हाइड्रोलाइसिस भी करना पड़ेगा। हाइड्रोलाइसिस का मतलब एच टू ओ से भी reaction कराना है, जल भी इसमें आएगा, ठीक है, जल बिल्कुल आएगा, बिना हाइड्रोलाइसिस का ये होगा भी नहीं reaction, तो आपको हाइड्रोलाइसिस भी कराना है। और हाइड्रोलाइसिस जब भी होगा तो एसिडिक कोई ना कोई टर्म होना चाहिए, तब जाकर ये हाइड्रोलाइसिस होता है, यानी वाटर भी इसमें reaction करेगा, कंबाइन करेगा।
तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो हम कुछ इस डिजाइन से लिखेंगे। लिखने का हमारा थोड़ा ट्रिक में देखिए तरीका क्या है, कुछ इसको इस डिजाइन से लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पर क्या है मेरा C H three M G, C H three M G B R है, ये वाला C H three M G B R हो गया। और ये है CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका जो नेम है ये कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड है। कौन कौन ऑक्साइड? कार्बन डाइऑक्साइड है। आप लोग बिल्कुल समझ रहे हैं कि इसको कार्बन डाइऑक्साइड ही बोला जाता है। और ये जो मेरा हो गया methyl magnesium, methyl magnesium M A G N E S I O, methyl magnesium bromide है, B R O M I D E bromide है। थोड़ा इसको, इसको सामने ही लिखा जाएगा, थोड़ा लंबा हो जा रहा है, उधर और भी हमको लिखना है, इसीलिए ब्रोमाइड को नीचे लिख दिए हैं, ठीक। तो ये सब बात रहा, ठीक है, बात है तो कोई बात नहीं। अब यहाँ पर हम हाइड्रोलाइसिस भी कराएंगे आगे चलकर, ठीक है, कोई बात नहीं, इतना तो आपको बिल्कुल समझ में आता होगा। और फिर वही बात, पुरानी बात, ये कार्बन है, ये ऑक्सीजन है, और आप लोग समझ सकते हैं इस दोनों के बीच हमको क्या करना है। इसमें यह कार्बन हो गया, यह ऑक्सीजन हो गया, वही है ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा होता है, मतलब बॉन्ड पेयर में जो इलेक्ट्रॉन है, जो बंधन में इलेक्ट्रॉन है पाई वाले का, वो अपने और उस बंधन में का दोनों का दोनों इलेक्ट्रॉन, इसमें दो इलेक्ट्रॉन से ये बॉन्ड बना है, यह भी बॉन्ड दो इलेक्ट्रॉन से बना है, बना है कि नहीं बना है। तो पाई में जो पाई बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन है, यानी दो को जो इलेक्ट्रॉन है, वो दोनों को दोनों ऑक्सीजन खींच लेगा अपने ओर, ये वो खुद का तो अपना है और एक कार्बन वाले का इलेक्ट्रॉन को खींच लेगा, ठीक है। तो जब वो अपने ओर खींच लेगा तो इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, यानी इलेक्ट्रॉन जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन पे कौन सा चार्ज होता है, निगेटिव होता है, यानी निगेटिव चार्ज को ऑक्सीजन खींच रहा है, तो इस पर निगेटिव चार्ज हो जाएगा। और इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है, लूज कर रहा है, कौन, कार्बन लूज कर रहा है अपना इलेक्ट्रॉन, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, सीधी सी बात है। तो वही बात जो ऑक्सीजन कार्बन के बीच होता था कीटोन में, अल्डिहाइड में, वही बात यहाँ भी होगा, वही प्रोसेस यहाँ भी आपको शो करना है। तो शो अब क्या करेंगे इसको कि दो इलेक्ट्रॉन को अपवर्ड साइड में दिखा देंगे, शो कर देंगे। मीन्स क्या करेंगे, ये मान लेते हैं पाई है, ये वाला सिग्मा है, तो पाई वाले को ऊपर हम शो कर देंगे, यानी इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो ऑक्सीजन के ओर अटैक हो रहा है, मतलब उधर जा रहा है, तो जाने के बाद इधर यहाँ पर पार्शियल निगेटिव हो जाएगा, ये वाला पार्शियल पॉजिटिव हो जाएगा। अब आइए यहाँ पर ये इस ढंग में टूटता है, टूटने का ये तरीका है। इस पर ओवरऑल चार्ज एगो पॉजिटिव आता है, इस पर ओवरऑल चार्ज एक निगेटिव आएगा। अब कहिएगा कैसे इस पर ओवरऑल पॉजिटिव एक ठो आ गया, तो सुनिए, मैग्नीशियम जो है, मैग्नीशियम इस पर दो प्लस होता है, ब्रोमीन पे एक माइनस होता है। इसको आप जोड़ कर देख लीजिए, दो प्लस एक माइनस जब करेंगे तो अब देखिए दो प्लस का मतलब ये दो प्लस एक माइनस है, तो एगो प्लस एगो माइनस कट जाएगा, तो एक एगो ना यहाँ पर एगो प्लस पॉजिटिव बच जा रहा है, वही चार्ज क्या होगा, शो करेगा। तो आपको समझ में बिल्कुल आया होगा।
तो जब एक पॉजिटिव इधर हो गया इतना मिलकर, तो क्यों नहीं इतना मिलकर एक निगेटिव होगा, बिल्कुल होगा, तभी ना प्लस माइनस होकर यह कंपाउंड न्यूट्रल है, चार्ज में न्यूट्रल है और ये रुका हुआ है। क्या हुआ है, रुका हुआ है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, बिल्कुल आसान है, इसके आगे आप लोग बिल्कुल समझ रहे हैं कि क्या करना है, आप इसे बिल्कुल परिचित हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखिए क्या होगा, निगेटिव पॉजिटिव को जोड़ देंगे और पॉजिटिव निगेटिव को जोड़ देंगे, मतलब सी एच थ्री निगेटिव है तो उधर जाकर पॉजिटिव में जुटेगा और एम जी बी आर पर पॉजिटिव है तो जाकर निगेटिव में जुटेगा। एक और बात कि यहाँ पर ये जो आप सिंबल देख रहे हैं इसको पार्शियल बोला जाएगा, पार्शियल है हिंदी में आंशिक, यानी partial negative partial positive. Partial है आंशिक है, आंशिक मतलब अंश, उसका मतलब आधा अधूरा चार्ज, ठीक। तो आधा अधूरा चार्ज रहे या फुल रहे, चार्ज चार्ज होता है, निगेटिव निगेटिव होता है, तो पॉजिटिव निगेटिव को अटैक करेगा, ठीक। तो चलिए ये जो सी एच थ्री मेरा निगेटिव है, तो सी एच थ्री जो निगेटिव है वो अटैक हो जाएगा कार्बन में, यानी कार्बन में जाकर ज्वाइंट हो जाएगा, और ये जो पॉजिटिव वाला पार्ट है वो वाला किसमें जाएगा, निगेटिव में जाएगा, यानी ऑक्सीजन में जाएगा। तो ऐसे कुछ जाकर जुट जाएंगे, बस ऐसा ही जोड़ देना है। तो चलिए जब यहाँ हम जोड़ेंगे तो कौन-कौन सा सिचुएशन आ सकता है। इस जब ये इलेक्ट्रॉन दोनों ऊपर जाएगा तो यहाँ पर एक बॉन्ड बचेगा, इसमें एक ही बॉन्ड बचेगा, एक बॉन्ड हट जाएगा, इसके पास आ जाएगा। अब इस पर जाकर एम जी बी आर जुट रहा है, मतलब इसमें एम जी बी आर जुट जाएगा। कौन जुटेगा, एम जी बी आर जुट जाएगा, हो गया। अब ये सी एच थ्री जाकर इस कार्बन में यहाँ जुट जाएगा। देखिए कार्बन का भी तीन गो बॉन्ड है, एक और बॉन्ड खाली है, तो वो क्या हो जाएगा, यहाँ बॉन्ड बनाकर आकर सी एच थ्री जुट जाएगा। कौन जुटेगा, सी एच थ्री को जोड़ेंगे, क्योंकि यहाँ सी एच थ्री है निगेटिव, ये जाकर पॉजिटिव में जुट जाएगा, तो यहाँ हम जोड़ दिए, ठीक, कुछ ऐसा हो गया। चलिए अब प्लस वाला भी जाकर इसमें जुड़ चुका है, अब इतना हो गया, ठीक। अब इसको थोड़ा आगे हम बढ़ेंगे, इसको आगे जब बढ़ाएंगे सेकेंड स्टेप, तो हाइड्रोलाइसिस का बारी आता है। तो अब यहाँ देखिए जब हम हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो एच ओ एच में टूटता है, वाटर किस रूप में टूटता है, ओ एच अलग हो जाएगा, फिर हाइड्रोजन अलग हो जाता है, यानी इस रूप में टूटता है। तो यहाँ देखिए होता क्या है, एम जी बी आर में ओ एच जुट जाता है, एम जी बी आर में ओ एच जुट जाता है। कौन जुट जाता है, एम जी बी आर में ओ एच जुट जाएगा, ठीक। तो यहाँ रहा एम जी बी आर, उसमें ओ एच जुट जाएगा। जुटने के बाद जो बनेगा उसको लिख देंगे। और एक और बात, ये ऑक्सीजन का एक ही बॉन्ड है, जब ये इतना हट जाएगा तो ऑक्सीजन के पास एक ही बॉन्ड हो रहा है, एक बॉन्ड अभी बाकी है, तो वो क्या करेगा, ये वाला हाइड्रोजन जो है एच टू ओ में का हाइड्रोजन जाकर इसमें जुट जाएगा। जब ये हाइड्रोजन जाकर जुट जाएगा मेरा reaction फाइनल हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिएगा हम कुछ अलग सोच रहे हैं, एम जी बी आर और ओ एच को जोड़ कर यहाँ लिख देते हैं, M G O H, M G O H B R, देखिए यहाँ पर लिख दिए हैं M G O H B R, हम क्या किए हैं, लिख दिए हैं, ये वाला हम लिख दिए हैं, ठीक है।
उधर है M G O H B R, M G O H B R है, लिख दिया है। अब सुनिए, अब प्लस देंगे और आगे क्या जोड़ेंगे, तो ये जो बचा हुआ पार्ट है उसमें बस हाइड्रोजन आकर जुट रहा है। तो जैसे है वैसा ही हम लिखेंगे ताकि आपको कुछ एक बैग मतलब सडनली आपको कोई डिफरेंट नहीं नज़र आए, इसलिए जो जैसे है वैसा ही लिखेंगे। आप यहाँ महसूस कर सकते हैं, देखिए जैसे यहाँ था बचा हुआ वैसा ही हम लिखे हैं। ऑक्सीजन में ये वाला हाइड्रोजन अभी बचा है तो जाकर जुट जाएगा, ठीक। अब देखिएगा कुछ ऐसा ही सेम अब बनेगा, यहाँ से, यहाँ से जो बचेगा यहीं ऐसा ही सेम बनेगा, बचेगा। अब इसी को ज़रा हम घुमा कर थोड़ा सा लिख देते आपको लगेगा कार्बोक्सिलिक एसिड आ गया मेरा, क्योंकि आप ऐसे भी देख सकते हैं कि कार्बोक्सिलिक एसिड है कि नहीं है, इथेनोइक एसिड है कि नहीं है, सी ओ ओ एच है कि नहीं है, यानी सी डबल ओ एच यहाँ है कि नहीं है, आप मिला सकते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड बन चुका है, ठीक। तो चलिए इसको थोड़ा और सीधा करके देखते हैं। इसको सीधा करके आपको यहाँ समझाते हैं, देखिएगा तब आपको लगेगा कि सही में बात सही है। ये सी एच थ्री यहाँ है और सी ओ जो यहाँ है, इस सी ओ को हम यहाँ कर देते हैं और ओ एच जो यहाँ है उस ओ एच को यहाँ कर देते हैं। हम कुछ एक्स्ट्रा नहीं जोड़े हैं, देख लीजिए, बस ऐसे को हम टर्न कर दिए हैं, घुमा दिए हैं, ठीक, बस ऐसे को ऐसे घुमा दिए हैं, ऐसे लिख दिए हैं। तो क्या आपको लग रहा है कि नहीं ये कुछ नज़र आ रहा है? देख लीजिए बिल्कुल सेम है। अब इसी को हम सी एच थ्री कह देंगे और सी डबल ओ एच भी कह सकते हैं, ध्यान दीजिए। अब इस पर आप विचार कर सकते हैं, you can think on this formula, इस फार्मूला पे आप कुछ ना कुछ सोच सकते हैं। C H three C double H है, यानी ये वाला C H three C double O H है, तो क्या आपको लग रहा है कि वही का वही है, कोई डिफरेंट नहीं है? वही है, घबराना नहीं है, देख सकते हैं C H three C O O H C double O H. तो हमको मालूम है कि सी डबल ओ एच जो है कौन, जो सी डबल ओ एच है वो कार्बोक्सिलिक एसिड का फंक्शनल ग्रुप है और वो अटैच हुआ है सी एच थ्री में, यानी इसमें ये दो कार्बन है तो इथेन, दो कार्बन से बीच में सिंगल बॉन्ड है तो इथेन, और इसमें एसिड है तो ओइक एसिड जोड़ना है, यानी इथेन में ओइक एसिड इथेनोइक एसिड हो जाएगा, यानी C H three C double H ethanoic acid हो गया। और इसी का एक दूसरा नाम है एसिटिक एसिड, ये एसिटिक एसिड भी है। तो यही रहा मेरा एसिटिक एसिड। आप इसका नेम भी दे सकते हैं यहाँ पर इथेनोइक एसिड, इथेनोइक, इथेनोइक एसिड हो गया, या इसी का एक और नेम है एसिटिक एसिड।
तो इसका जो नेम है इथेनोइक एसिड हो गया या एसिटिक एसिड हो गया। जो इथेनोइक एसिड है वो आईयूपीएसी नेम है और जो एसिटिक एसिड है वो कॉमन नेम है। तो आपको बिल्कुल अच्छा लगा होगा, लगा है ना? बिल्कुल आपको अच्छा ज़रूर लगा है और समझ में भी आया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। और एक काम करिए, आपको हम दूसरा देते हैं बनाने के लिए, दूसरा देते हैं कैसे बनाने के लिए, थोड़ा सा आप देखिएगा। हम आपको सी डब्ल्यू में दे रहे हैं बनाने के लिए, क्लास वर्क में दे रहे हैं बनाने के लिए, ध्यान दीजिए। तो चलिए हम कैसे आपको करें कि थोड़ा सा इरेज करते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं या इसको पढ़ सकते हैं, आपको तो दिखाई दे दिया। अब चलिए थोड़ा सा इरेज करेंगे और इरेज करने के बाद हम क्या करेंगे, आपको कुछ देंगे क्लास वर्क में बनाने के लिए, आप बना सकते हैं। चलिए अब यहाँ देखिए C W C O two है, आप plus C H C two H five है, एम जी सी एल है, आप बना सकते हैं। एक और दे देते हैं, CO2 प्लस है, सी टू एच फाइव है, सी टू एच फाइव है और यहाँ पर एम जी है और यहाँ पर हम आयोडीन दे देते हैं। तो आप बिल्कुल ये बना सकते हैं। बनाने के बाद ज़रूर आप कमेंट में इसका जो भी प्रोडक्ट आएगा बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों, वीडियो आपको ज़रूर समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा। इसको आप शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे में आप लोगों को शेयर कीजिए। और वेरी फास्ट हम लोग पूरा का पूरा सिलेबस पढ़ेंगे जो एग्जाम से रिलेटेड है, जो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। बहुत ही जल्द जल्द अब हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे। चलिए तब तक के लिए बाय।